दूरू जी भगवान के दो परचाई ग्रहे कौन कौन से हैं? जो दो चाया ग्रहे जो दिखाई ली देते मगर सबसे बगवाने वो है राहू और जेटू अब बिना किसी जिजक के शनीवार के दिन शनी पीठ मंदिर 16 बटा 24 इस्ट पटे लगर नई दिल्ली में जो जनता दर्बार लगाया जाता है सुबह 11 बज़े से उस जनता दर्बार में आकर मुझसे मिलकर अपनी सभी प्रकार की परिशानियों के लिए वैदिक एस्टरोलोजी के ऐसे उपाय जान सकते हैं जो करने तो साल में सिर्फ एक बार होते हैं मगर पूरी साल फाइदा देते हैं या करने तो तीन साल में एक बार होते हैं मगर पूरे तीन सालों तक आपको फाइदा देते रहते हैं तो ऐसे उपाय वैदिक एस्टरोजी के वो उपाय हैं जिने आप करिये और भूल जाएए आपको रोज रोज कहीं चक्कर लगाने की जरूत नहीं है, गाये को चारा देने की जरूत नहीं है, पक्छियों को दाना खिलाने की रोज कंपरसरी वाली जरूत नहीं है, खिलाएं बहुत अच्छी बात है, आपको सभी का ख्याल लगना चाहिए, भगवान ने आपको आप आने वाले शनीवार को सुबह 11 बजे हमारे शनी पीठ मंदिर 16 बटा 24 इस्ट पटे नगर नहीं दिली आकर हमसे मिल सकते हैं और अपनी परेशानियों का उपाय जान सकते हैं किन्तो यहां आने से पहले एक बात का अवश्य दियान लखिये जो भी व्यक्ति अपनी यहां पर परेशानी के लिए उपाय जानने आएगा वो भगवान शनी देव के लिए पांच अलग अलग तरह की धाई धाई सो ग्राम यानि टोटल मिलाके सवा किलो मिठाई अवश्य लेके आएगा हर व्यक्ति जिसे अपनी परिशानियों के बारे में हमसे चर्चा करनी है इसके साथ ही मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूंगा जो लोग शादी योग योग हैं या जिनके बच्चे शादी योग हो गय हैं तो हमारे शनी पीठ मंदिर की जो वेबसाइट है marriagebiodata.app जो स्कीम पर इस समय दिखाई दे रही है और उसका लिंक वीडियो की description में आपको अवश्य मिलेगा उस लिंक पर किलिक करके आप अपनी पसंद के अनुसार एक खुब सुरसा बायोडिटा बना सकते हैं और उस बायोडिटा के बल पर एक खुब सुरसा जीवन साथ प्राप्त करने में सच्छम हो सकते हैं तो बिलकुल भी देर मत करिए अगर आप शादी के लिए परिशान होने तो एक खुब सुरसा बायोडिटा अवश्य बनाईए जै शनी देव झाल प्राप्त करने में तो एक खुब सुरसा बायोडिटा बनाईए